प्यारे बच्चों इस वीडियो में प्लस्टू क्लास के मैच सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर 5 कॉंटिनीट इन डिफ्रेंशेबल टेकी मिस्लेनियस एक्सराइज कर रहे हैं हमारे सामने क्वेस्टन नंबर 21 इन डिफ्रेंशेबल टू पोइंट पे डिफ्रेंशेबल नहीं होना चाहिए जस्टिफाई यूर अन्सवल माल लेते हैं हम कंसिटर करते हैं एक फंक्शन सॉल्यूशन लेट एफ ओफ एक्स इस एकल टू मॉडलस ओफ एक्स प्लस मॉडलस ओफ एक्स माइनस वन यह हमारे पास कॉंटिनेस हैं एवरिवेर हम अभी चेक भी करेंगे एक्स इसकल टू जीरो एंड एक्स इसकल टू वन के उपर यह हमें डिफ्रेंशेबल नहीं मिलेगा यह भी हमने प्रू करके दिखाना यहां पर सो एफ ओफ एक्स की वैल्यू क्या होगी माइनस ओफ एक्स अगर एक्स की वैल्यू लेस देन जीरो है when x is less than 0 means negative हो गया minus ये भी minus लेना पड़ेगा और 0 से कम होगा तो negative होगा negative को positive बनाने के लिए हमें यहां पे भी क्या लेना पड़ेगा minus so minus of x minus of x minus 1 x is less than 0 negative होगा negative को positive बनाने के लिए minus ये भी negative होगा इसको positive बनाने के लिए अब अगर हमारे पास and equal to 0 भी अगर हम बात करें x is less than or equal to 0 दोनों के लिए when x is greater than 0 and less than 1 0 और 1 के बीच में 0 और 1 के बीच में यह हमारे पास positive रहेगा so this is plus का x और यहां पर यह value हमारे पास क्या होगी क्योंकि 0 और 1 के बीच में है तो minus 1 अगर कुछ भी point होगा तो negative आएगा negative को positive बनाने के लिए मुझे यहां पर क्या लगाना पड़ेगा minus second condition और अगर x is greater than equal to 1 हो दोनों ही 1 से बढ़ें तो यह भी positive यह भी positive as it is लिखा जाएगा x plus x minus 1 हो जाएगा so यह function हमारा क्या बन जाएगा minus x minus x minus of 2x minus minus plus का 1 when x is less than equal to 0 x से x cancel हो जाएगा minus minus plus का 1 when x is greater than 0 and less than 1 x plus x this is 2x minus 1 when x is greater than equal to 1 यह function हो गया हमारा अब ध्यान देजिए यह मेरा polynomial है यह मेरा constant है यह polynomial है अगर हम x is less than 0 की अगर हम बात करें for x is less than 0 x is less than 0 and x is greater than 1 x is greater than 1 less than 0 सभी के लिए greater than 1 सभी के लिए fx is a polynomial function polynomial function और जो polynomial function होता है वो हमारे पास क्या होता है differentiable होगा और differentiable भी है derivable भी है derivable होगा तो वो continuous भी होगा सो सभी conditions होगी सो fx is derivable and continuous continuous function किस के लिए दिखा दिया हमने continuous less than 0 के लिए greater than than 1 के लिए अगर फोर जीरो से बन के बीच में क्योंकि तो हमने जीरो से less than 1 से बड़े के लिए दिखा दिया इनके बीच में for x is greater than 0 less than 1 fx हमारे पास क्या है एक constant function fx is a constant function constant function भी हमारे पास क्या होता है derivable भी और continuous भी so fx is fx is derivable and continuous function सिरफ 0 और 1 को छोड़के बाकी सभी के लिए क्या होगा है derivable भी होगा और continuous भी होगा और अगर हम इनका derivative निकालते हैं derivative निकाल लें तो यह value क्या हो जाएगी minus का 2 इसका differentiation करूँगा for x is less than 0 और 1 constant है तो इसका derivative लोगे तो क्या हो जाएगा 0 when x is greater than 0 less than 1 हो गया और इसका derivative लेंगे तो यह हो जाएगा plus का 2 when x is greater than 1 तो मैंने इसका differentiation भी बता दिया अब हम बात करते हैं at x is equal to at x is equal to 0 and 1 के उपर तो हम continuous दिखाएंगे क्योंकि इन्हों ने यह कहा कि continuous दिखाना है everywhere पहले हम continuity की बात करते हैं continuous का वह होता है left hand limit is equal to right hand limit is equal to f of a आ जाए तो हम बात करें सबसे पहले at x is equal to 0 पे left hand limit क्या बनेगी limit x tends to 0 negative of fx 0 से slightly कम होगा तो मेरा function कौन सा होगा यहां पे देखिए minus 2x plus 1 so this is limit x tends to 0 negative function हमारा हो गया minus का 2x plus 1 x की value 0 पूट करूँ तो मेरा पास बन गया 0 plus 1 that is 1 this is our left hand limit now what is right hand limit limit x tends to 0 positive of fx limit x tends to 0 positive अब अगर slightly 0 से बड़ा है तो हमारा पास क्या है 1 है function हमारा 1 x की value 0 पूट करोगे this is 1 also f of 0 क्योंकि हम 0 के उपर ले रहे है f of 0 0 के उपर हमारा पास function क्या है minus of 2 into 0 plus 1 function हमारा minus 2x plus 1 है value पूट करोगे तो यह क्या हो गया 1 हो गया left hand limit is equal to right hand limit is equal to f of 0 so fx is continuous at x is equal to 0 पे 0 पे भी हमने continuous दिखा दिया अब दूसरा point कौन सा हमारा at x is equal to at x is equal to 1 left hand limit ले रहे हैं हम limit x tends to 1 negative fx less than 1 पे slightly less than 1 पे हमारे पास function क्या है 1 है limit x tends to 1 negative function हमारा 1 ही है तो value क्या हो जाएगी 1 हो गई right hand limit लूम है limit x tends to 1 positive fx बताइए 1 plus slightly 1 से जादा होगा तो मेरा function 2x minus 1 है तो limit x tends to 1 positive 2x minus 1 x की value 1 put करेंगे तो क्या होगा 2 into 1 minus 1 2 minus 1 this is 1 left hand limit is equal to right hand limit and f of 1 1 के उपर हम ले रहे है f of 1 equal to पे हमारे पास यह है this will 2 into 1 minus 1 so यह भी हमारे पास क्या बना 1 बन गया so left hand limit is equal to right hand limit is equal to f of 1 so हमारा function जो हुआ fx is continuous at x is equal to 1 हमने यह दिखा दिया कि जो यह function है हमारा यह सभी values के उपर continuous है कहां से दिखाया हमने ध्यान दीजिए हमने x is less than 0 and greater than 1 के लिए यहां पर दिखाया है derivable continuous भी हो गया और यह उसका क्या है differentiation है less than 0 का minus 2 greater than 1 का 2 और अगर वह 0 1 के बीच में है तो यह भी हमारे पास continuous और derivable है और उसका derivation क्या है 0 अब यह इनके अलावा जो point बच्चे थे 0 और 1 पर यह function continuous है तो यह condition होगी कि continuous हो गया अब हमें क्या दिखाना है कि यह 0 और 1 के ऊपर डेरिवेबल नहीं है आप इसका screenshot लेना यहां तक का screenshot लें ताकि मैं इससे आगे question करासकूं अब हम दिखा रहे है जीरो और 1 के ऊपर यह डेरिवेबल है या नहीं है हमने जो fx लिया था fx हमारे पास क्या था modulus of x plus modulus of x minus 1 और fx की value fx की value हमारे पास क्या बनी थी minus का 2x plus 1 when x is less than or equal to 0 1 आया था हमारे पास when x is greater than 0 and less than 1 and 2x 2x minus 1 when x is greater than equal to 0 यह था हमारे पास function अब हम derivable की बात कर रहे है at x is equal to 0 के ऊपर ले रहे हैं हम तो हम left hand derivative left hand derivative limit h tends to 0 negative क्या होता था f of 0 minus h minus of f0 divided by h यह value लेंगे हम ज्यान दीजिए limit h tends to 0 negative less than 0 पे हमारे पास function हमारा यह है so value में क्या put करूँगा minus का h put अगर यहाँ पे minus h put कर रहे है तो limit h tends to 0 negative इसमें put कर रहे है हमारे पास function यह है minus 2 into minus h plus का 1 हो गया plus 1 and f of 0 0 पे भी हमारे पास function यह है अगर मैं x की value 0 put करूँँ तो यह क्या बन जाएगा minus का minus तो इसके 0 put करनी है and divided by हमारे पास क्या हो गया h हो गया तो limit h tends to 0 negative minus minus यह हमारे पास क्या हो जाएगा plus का 2h and plus का 1 और यहाँ पे यह क्या बन गया हमारा minus minus का 1 divided by h 1 से 1 कैंसल हो गया 2h upon h यह value क्या बन जाएगी limit h tends to 0 negative h से h कैंसल हो के 2 that means answer left hand derivative हमारा क्या हो गया 2 हो गया अब हम right hand derivative ले रहे है right hand derivative में limit h tends to 0 positive f of 0 plus h minus f of 0 divided by h होगा value आप put करोगे तो क्या बनेगा 0 plus h में हमारा पास function यह है so limit s tends to 0 positive इसमें put करेंगे तो function हमारा पास 1 ही रहेगा ठीक है and minus of f 0 0 पर हमारा पास यह है यह value हमारा पास क्या बनेगी minus का 0 plus का 1 divided by h हो गया limit s tends to 0 positive 1 यह minus minus यह तो 0 ही हो गया और यह minus का हो गया divided by h 1 minus 1 0 that means right hand derivative क्या हो गया 0 हो गया so left hand derivative is not equal to right hand derivative यहां से आगे हम यहां पर कर रहें left hand derivative is not equal to right hand derivative so f x is not derivable at x is equal to 0 पर derivable नहीं हुआ एक point पर तो दिखा दिया हमने एक point और अभी करना है कौन सा at x is equal to 1 पर left hand derivative निकाले left hand derivative limit h tends to 1 negative left hand derivative f of 1 minus h minus f of 1 divided by h क्या बनेगा limit h tends to 1 negative 1 minus h 1 से slightly अगर हम कम करते है हमारे पास function कौन सा बन रहा है यह बन रहा है so this is 1 minus of f of 1 f of 1 पर हमारे पास greater than 0 के लिए greater than 0 के लिए हमारे पास क्या function यह है तो इसमें value अगर मैं put करोंगा this is 2 minus 1 2 into 1 2 minus 1 divided by h that means limit h tends to 1 negative 1 minus 1 upon h this is again 0 हो गया at 1 पर left hand derivative 0 है हमारे पास अब हम निकाल रहे हैं right hand derivative right hand derivative क्या होगा limit h tends to 1 positive f of 1 plus h minus f of 1 divided by h क्या बनेगा भाई limit h tends to 1 positive 1 plus h 1 slightly greater than 0 से तो हमारे पास यह 1 से ज्यादा होगा तो यह function है इसमें हम क्या put करें 1 plus h 2 into 1 plus h and minus का 1 minus of f of 1 1 put करेंगे तो यहां पर आएगा हमारे पास क्या हुआ 2 minus 1 divided by h limit h tends to 1 positive इसको solve करेंगे 2 plus का 2 h minus 1 और यह plus का बन बचा बट बाहर minus है तो minus upon क्या हो जाएगा h हो गया अब इसको solve करें 2 minus 2 यह value इससे क्या हो जाएगी cancel होगी so this is limit h tends to 1 positive 2 h upon h h say h cancel value किसके बराबर आगी 2 के बराबर आगी left hand derivative 0 था right hand derivative 0 so left hand derivative is not equal to right hand derivative so fx is not derivable at x is equal to 1 तो हमने देखा continuous हमने हर जगे पुरू कर दिया बट derivable ना तो x is equal to 0 पे है ना ही x is equal to 1 पे है बहुत important question था इसका भी आप screenshot लेना चाहिए screenshot ले सकते हैं चलिए इस वीडियो में इतना ही next video में गले questions के साथ फिर मिलते हैं तब तक के लिए जया हिन जया भार झार草 जा ठेल झार्मीन, के खिर मिलते हैं मार जया ही राप